हे फिल्मी दोस्तों, स्वागत है आपका आशु मूवी स्टेशन में, वो जगह जहां हम खुलते हैं फिल्मों के राज और छुपी हुई कहानियों का पर्दा। मैं हूं आपका होस्ट आशु और मैं लेके आया हूं आपको अपने पसंदीदा मूवीज की कहानियों से कुछ special. So this movie is called Iraivan. लेकिन मेन स्टोरी शॉर्ट रखूंगा क्योंकि ज्यादा लंबी स्टोरी करने से कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाएगा। But if you are new to this channel और ऐसे और भी थ्रिलर कहानी के एक्सप्लेनेशंस एंजॉय करना चाहते हैं so please subscribe to my channel and hit the bell icon. Your love means everything to me. और आप में से कोई एक लकी सब्सक्राइबर जीत सकता है एक ब्लूटूथ स्पीकर। सो कहानी शुरू होती है अर्जुन से, जो कि एक असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस है और फेमस है अपने हटके तरीके से क्रिमिनल्स को पकड़ने के लिए। वो स्टैंडर्ड अरेस्ट प्रोटोकॉल्स के बजाय लीथल एनकाउंटर्स का इस्तेमाल करता है। और इंटरेस्टिंग ट्विस्ट ये है कि अर्जुन को प्रिया से प्यार है, जो उनके कोलीग और फ्रेंड एंड्रू की बहन है। लेकिन अर्जुन शादी करने में थोड़ा हेजिटेट करता है क्योंकि उसने अपने अग्रेसिव लॉ एनफोर्समेंट करियर में कई दुश्मन बना लिए हैं और वो डरता है कि उनसे बदला लेने वाले ही लोगों का सामना करना पड़ेगा। मीनवाइल शहर को एक साइकोपैथिक सीरियल किलर, जिसे स्माइली किलर कहते हैं, डर से जकड़ रखा है, क्योंकि ये किलर क्राइम सीन्स के पास अपने डिस्टिंक्टिव स्माइली फेस नोट्स छोड़ता है और यंग गर्ल्स को एबडक्ट करके बहुत ब्रूटल तरीके से मार देता है। अर्जुन और एंड्रू को असाइन किया गया है इस चैलेंजिंग केस में। ट्रेजिकली एंड्रू मर जाता है जब उसने इस किलर से कॉन्फ्रंटेशन किया, जिसे बाद में आइडेंटिफाई किया गया एज ब्रह्मा। बड़ी इन्वेस्टिगेशन के इस ट्रॉमा से परेशान होने के बाद अर्जुन ने फैसला लिया है कि वो पुलिस फोर्स से अलग हो जाए। प्रिया के साथ उन्होंने एक नया चैप्टर शुरू किया है, एक कैफे खोलकर, जहां उनका मकसद है एक शांति और सुकून भरा जीवन। एक साल बाद फिर से खबर आती है कि ब्रह्मा जेल से भाग गया है। उसके बाद वो डॉक्टर जो ब्रह्मा का ध्यान रखता था जब वो जेल में था, उसका मौत हो गया है। डॉक्टर की बेटी भी वैसा ही ब्रह्मा की शिकार होती है जैसा ब्रह्मा के पहले विक्टिम्स होते थे, कैरिंग द किलर्स सिग्नेचर।
अर्जुन को एक डेथ थ्रेट लेटर मिलता है जो सीमिंगली ब्रह्मा से है। स्माइली किलर का हंगामा और बढ़ गया है और वो कर रहे हैं और भी ज्यादा खतरनाक हरकतें, साथ ही विक्टिम्स के दुख और खून का वीडियो फुटेज उनके परिवारों और मीडिया को भेजने लगे थे। ये भयंकर वीडियोस कुछ विक्टिम्स के परिवार के मेंबर्स को आत्महत्या की ओर धकेलते हैं। शालू की गायब होना, जो ब्रह्मा के पिछले अटेम्प्ट में भाग गई थी, पुलिस और अर्जुन की ध्यान को आकर्षित करती है। ये माना जाता है कि ब्रह्मा ने उसे दोबारा से अपने अधूरे काम को पूरा करने के लिए उठा लिया है। जांच से पता चलता है कि ब्रह्मा का इरादा हो सकता है शालू को मारने का नहीं, क्योंकि शालू खुद ब्रह्मा के पास आना चाहती थी, उसके निम्फोमेनियाक टेंडेंसीज को देखते हुए। पिछली बार की अपहरण में शालू का रिस्पॉन्स ब्रह्मा के टॉर्चर के प्रति फियर के बजाय सेक्सुअल अराउजल था, जो ब्रह्मा के विक्टिम्स के पैनिक के चिल्लाने से अलग था, जिसे ब्रह्मा अपनी उस खुशी का हिस्सा मानता है। अर्जुन इवेंचुअली पहुंचता है वो जगह जहां शालू को बंदी बनाया गया है, वही जगह जहां ब्रह्मा को पहले भी पकड़ा गया था। एक फाइट होता है जिसमें अर्जुन ब्रह्मा के रोल को सवाल करता है और पता लगाता है कि कोई और ब्रह्मा के नाम से हत्याएं कर रहा है, लेकिन ब्रह्मा उनका असली आइडेंटिटी नहीं बोलता। पुलिस पहुंचती है और ब्रह्मा को गोली मार देती है। स्माइली किलर का फियर जारी रहता है, जिसे शक होता है कि कोई और ब्रह्मा का कॉपी कर रहा है। एक डिटेल्ड जांच के बाद अर्जुन को लगता है कि बाबू, जो एक चर्च फादर के असिस्टेंट है, वो है कॉपीकैट किलर। लेकिन सबूत अर्जुन की तरफ पॉइंट करते हैं जब पता चलता है कि शालू की किडनैपिंग होन की वीडियो अर्जुन के लोकेशन से भेजी गई थी। बाबू को पकड़ने की कोशिश में अर्जुन अपने खास अग्रेसिव तरीकों का इस्तेमाल करता है। पुलिस बीच में आती है बाबू को बचाने के लिए और एक हीटेड आर्ग्यूमेंट में अर्जुन कॉन्फेस करता है कि वो शालू को उठाकर ले गया और उसका वीडियो एक टीवी चैनल को भेजा है ताकि ब्रह्मा को पकड़ ले, क्योंकि उसे पता था कि ब्रह्मा शालू को एक विक्टिम नहीं बल्कि एक साथी मानता था। उसी शाम अर्जुन बाबू के दुकान पर सबूत ढूंढने के लिए जाता है जो बाबू को उस जुर्म से जोड़ता है और सबूत मिल भी जाता है। जब अर्जुन बाबू को अरेस्ट करके जा रहा था, रास्ते में उसे जस्मीन से एक फोन कॉल आता है जो एंड्रू की बीवी थी, जिसमें अर्जुन को बताया कि बाबू ने उसकी बेटी रिया को उठा लिया है।
बाबू प्रॉमिस करता है कि वो रिया की लोकेशन सिर्फ तब बताएगा जब अर्जुन उसके डिमांड्स पूरी करेगा। अर्जुन अग्री करता है और चल पड़ता है बाबू से मिलने के लिए, लेकिन एक सैड टर्न ऑफ इवेंट्स में जस्मीन अपनी जान ले लेती है क्योंकि ये बाबू की डिमांड का एक हिस्सा। अल्टीमेटली एक एक्सचेंज होता है जिसमें प्रिया को बाबू के कहने पर रिया के बदले में लाया जाता है। इस प्रक्रिया में अर्जुन को एक चांस मिलता है और बाबू की जान ले लेता है और दोनों को बचता है। बाबू डजंट डाई और उसे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, जिसे अर्जुन डील करना चाहता है। और कहानी यही खत्म हो जाती है। हे दोस्तों, दिस इज हे दोस्तों, this is Ashu from Ashu Movie Station. I hope you enjoyed unraveling the mysteries and stories with me. If you did, hit that like button and share your thoughts down in the comments. To stay updated on all the intriguing movie explanations and story breakdowns, make sure to subscribe and don't forget to ring the bell icon. Your support means the world to me, and I can't wait to bring you more engaging content. Until next time, keep watching, keep exploring, and keep the movie magic alive. This is Ashu signing off from Ashu Movie Station. Take care and see you in the next one.